दिपावली का तुहार नजदीक है और ऐसे में जो आउट सोर्सिंग करमचारी है उनके सामने कहीं परेशानिया आ रही है वो परेशानिया भी सरिफ वेसे कि उनको कहीं महीनों से तंखा नहीं मिली जिसके बाद वो कहीं न कहीं काफी परेशान है घर कैसे चलेगा दिपावल जो आउट सोर्सिंग करमचारी है वो यहां पर इखटा हुए हुए हैं और कॉंग्रेस के निता आंशानिया इनकी बात को अधिकारियों तक पहुंचाने के लिए वो लोग यहां पर आए हैं और बताया जा रहा है कि कई महिने हो गएं इन लोगों को तंका नहीं मिली है त एक्शन साब से हमने तो सीधी दो लफजी बात करी है जो ऐसी कंपनी है जो हमारे संविधा करीमियों को तंखा नहीं दे पा रहे है उसके आप ब्लैक लिस्ट करिये ऐसे लोगों काम क्यूं दिया जा रहा है सरकार दौारा तो उन्हें आशवासन दिया है कि तो दो दिन के अंदर जो नहीं कंपनी हैं उनका एक महिने का पेमेंट करेगी और बाकी जो पेमेंट है वो 25 तारिक तक का वादा किया गया है 700 किलोमेटर दूर बैटकर एक ठेकेदार इन लोगों की किसमत तैह करेगा ऐसा नहीं हो सकता इन्हें मजबूर किया जाता है चीजों के लिए उस सब बात हमने करी हैं और हमें आशवासन भी मिला है देखिए एक्शन साब से की कारवाई भी होगी और इनकी मदद भी होगी हम तो तन मंधन इनके साथ खड़े हैं सारनपूर की बात नहीं है मुझफवन अगर और जुलों में विस्तरह के आला है देखिए मेरे पास तो आज क्योंकि मेरे पास कल यह लोग आये थे कि हमारे पूरे जिले के समविदा कर्मियों के बिजली भाग का पैसा नहीं मिला टेक्नीशन है यह लोग अगर यह लोग काम नहीं करेंगे पूरी विवस्ता ठप हो जाएगी और एक बाप बताए यह ती इस मामले को संविदा कर्मियों के साथ ना इंसाफी ना हो पड़ेगा सर कितने लोग परेशान हैं इन से तो तिनों जिला परेशान है जी सानपूर मुझाफनगर सामली इन्हों नों तो इतना बुरा हाल करका सेलरी देनी नी उपर से दबाव ऐसा है कि सेलरी दो-दो मिन्ने होगे आई नी लड़कों बोलते हैं कि आठ गंटिक डिप और आगर हम इनको बोलते हैं कि हम इस नी करें तो बाहर निकलो हमें या निकल कर जाकी दिया बलकि इन लोगों ने बल्कि ऐन बीस्जान सक्राइशी सब निकल लाय लोगोर कि आपक ड़ेए रिखते हां कि अम करें नों बिल्कुल बहुरेरा करमेशारी योगा तो आमारे प्रेवाए हैं कि कभी निगालना दे कहां से मिलेगी नोगरी बहुत ही चोटे अस्तर हैं बिचारे अब कैसे मनेगा तो यहार कुछ उम्मीद जगी नहीं जगी कुछ बात करने के लिए नहीं तो जी क्या चाहते हैं अपलोग क्या हो जी हमारी समस्य का हलोना चाहिए इस है जी-जी-जी क्या कहना चाहरे है सर्मेक जैसा कि हमारे मासुची सांसर है उनके लड़के जो आया है उन्होंने आसवासन दिया है कि हम आपकी समस्य कहल कर आवां के छोड़ेंगी ठीक है यह नहीं ऑप उन्होंने जैसा मास वसंदिया हम उनके साफ से चलेंगे अभी आप हम बोलेंगे लड़कों को जो बीली घर से बार निकल लवाए थे क्यों अपनी ड्यूटी पर पर आए और पर पर काम करें आशवाशन मिला है उम्मी जगी है लेकिन कहीं न कहीं परेशान है इन लोगों के सामने कहीं दिक्कते हैं घर कैसे चलेगा उसके अलावा अब त्योहारी सीजन है दिपावली है कहीं त्योहार सामने है त्योहार पर पैसा कहां से लाएंगे तो काफी परेशान है लेकिन थोड़ा आसवाशन मिला है कि उम्मी जगी है कि शायद इस हफते इनका पेमेंट हो परिशान या काफी है इन लोगों के सामने सबसे बड़ी बात तो यही है कि दिपावली